हाँ जी, तो आज से आपका सेशन स्टार्ट होने जा रहा है और आज आपकी क्लास वन है, तो बिल्कुल स्टार्टिंग से ही हम चीज़ों को लेकर के चलेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके माइंड में यही आया है कि सर कि हम किस ऑर्डर में और सबसे पहले हम आज क्या कवर करने वाले हैं और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है। तो डियर, हम जो हमारा पढ़ने का तरीका वो एक सीक्वेंस ऑर्डर में हम चीज़ों को पढ़ेंगे, क्योंकि हर एक नेक्स्ट चैप्टर अपने पिछले चैप्टर से कनेक्टेड है। अगर आप यूटिलिटी को अच्छे से समझ पाएंगे देन आप इंडिफरेंस कर्व को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाएंगे, और जब आपको यूटिलिटी एंड इंडिफरेंस कर्व आपको समझ में आ पाएगा फिर आप डिमांड की थ्योरी आप समझ पाएंगे और ये पूरा यूनिट आपके जो है फिर अंडर में आ पाएगा। फिर आप प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को अच्छे से कर पाएंगे जब आपके पास में डिमांड अच्छा है। लेकिन जैसा कि अभी मैंने चैप्टर का नाम आपके सामने लिया है तो आपके मन में अभी चैप्टर के नाम को सुनकर के यही बात आई होंगी कि ये सारे चैप्टर्स तो हमने, अ, अपने एकेडमिक में भी इसको हमने पढ़ा। तो डियर, ये यहाँ पर चैप्टर के नाम सिर्फ सेम है, लेकिन आपका अंदर का जो क्वेश्चंस है बिल्कुल चेंज क्वेश्चंस मिलेंगे, अंदर जो आंसर है वो भी आपको बिल्कुल चेंज मिलेंगे, क्योंकि जब क्वेश्चन चेंज है तो आंसर तो चेंज होना ही है। लेकिन क्लास वन और क्लास टू, खासकर आप क्लास वन के, क्योंकि स्टार्ट आपका टू से ये आपका जो है अपने लेवल पर आकर के परफॉर्म करेगा कि इस बार जो आपके एग्जाम में क्या क्वेश्चंस आने वाले हैं। ठीक है, अब यहां पर देखिएगा यूनिट वाइज सीक्वेंसेस से हम चीजों को पढ़ेंगे, जैसा आप अपने सामने इस इमेज से भी इस बात को आप समझ सकते हैं। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो आज जो हम, अ, स्टार्ट करने जा रहे हैं chapter first utility, cardinal approach भी हम इस चैप्टर को कहते हैं, या तो आप यूटिलिटी बोल दीजिए या तो आप कार्डिनल अप्रोच बोल दीजिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में यही आता है कि यूटिलिटी की बात करें तो उससे पहले हमारे माइंड में क्वेश्चन ये आता है कि कंज्यूमर किसे कहते हैं, what is meant by a consumer, consumer किसे कहते हैं। तो जनरली स्टूडेंट्स ये आंसर करते हैं कि जो गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करता है वो कंज्यूमर हो गया। तो डियर, गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड एक बैगर भी करता है, तो क्या ये दुकानदार इसको as a consumer, as a customer treat करेगा? गुड्स एंड डिमांड एक सन अपने फादर से कर रहा है, क्या फादर अपने सन को एज अ कस्टमर ट्रीट करेगा? क्या ये कंज्यूमर कॉल होगा?
तो अगर आप कंज्यूमर के डेफिनेशन में ये डालते हैं कि जो गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करेगा वो कंज्यूमर है, तो डियर उस, उस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग तो ये बैगर भी कंज्यूमर होना चाहिए इस दुकानदार के लिए, और ये जो है सन भी अपने फादर के लिए एक एज अ कंज्यूमर होना चाहिए। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप जानते हैं। आप भी पूरे दिन में तीन से चार बार आप गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड तो पूरा दिन ही करते रहते हैं, लेकिन पूरे दिन में तीन से चार बार आप कंज्यूमर कहीं ना कहीं बन ही जाते हैं। वो किस सिचुएशन में बनते हैं जरा सोचिए। आप ये उस सिचुएशन में बनते हैं जब आप अपनी वांट्स को, अपनी नीड्स को सेटिस्फाइड करने के लिए किसी गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने का जब आप डिसीजन लेते हैं, जब आप परचेज करते हैं तब उस दुकानदार के लिए आप एज अ कस्टमर होते हैं। तो यहाँ पर कंज्यूमर क्या होता है, जो अपनी वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए किसी गुड्स को परचेज करने का जब वो डिसीजन लेता है, देन उस सिचुएशन में वो कंज्यूमर होता है और वो उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले, ये उसी अकॉर्डिंग ये चीजों को चूज करता है और परचेज करता है। धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, अभी तो स्टार्टिंग ही हुआ है, तो छोटे छोटे टर्म्स को समझिए, सवाल और अपना लेवल तो आपका आएगा ही आएगा। What is meant by consumer? तो a consumer is one who buys goods and services. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, इसका ध्यान रखना, छोटी छोटी बातों का आपको बहुत ध्यान रखना है। क्या कहता है, uh, who buys goods and services, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके पास में वर्ड है। Uh, for satisfaction of wants he takes decision with regard to the kind of goods to be purchased in order to satisfy his want. Clear है? तो इसको हम क्या कहते हैं, कंज्यूमर कहते हैं। कोई डाउट आएगा तो डियर मैं कमेंट सेशन में, चैट सेशन पे भी मैं नजर बनाए हुए हूं। और बिल्कुल अक्षय वेरी गुड। तो मैं, अ, चैट बॉक्स की तरफ भी मैं देख रहा हूं। बिल्कुल लाइव क्लासेस को अटेंड करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि लाइव क्लासेस के अंदर आपके अगर कोई डाउट्स होते हैं तो उसको हम जो है क्लियर कर सकते हैं, और मुझे आपका पार्टिसिपेशन भी पता लगता रहता है कि आप क्या सोच रहे हो और क्या बोल रहे हैं, तो क्लास काफी इंटरेस्टिंग रहती है। चलिए जी, अब मेरा अगला क्वेश्चन है कि consumer equilibrium किसे कहते हैं। तो देखिएगा, consumer equilibrium जिसको हिंदी में कहते हैं हम उपभोक्ता संतुलन। तो सवाल यह है कि उपभोक्ता संतुलन क्या है और consumer equilibrium क्या है। तो ये equilibrium जो वर्ड है इसका मतलब ये हुआ कि कंज्यूमर के लिए एक बेस्ट सिचुएशन का होना। अब आप भी समझ सकते हैं इस चीज को, कंज्यूमर के लिए बेस्ट सिचुएशन क्या हो सकता है। कंज्यूमर को जब मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले, मिले किसी चीज को यूज कर, कंज्यूम करने से, तो उसका लिए क्या हो जाता है, वो equilibrium का स्टेज हो जाता है। नहीं समझे? आइए इसको एक एग्जांपल से समझने की हम पहले कोशिश करते हैं।
मान लीजिए आपके पास में फाइव हंड्रेड रुपीज और आपने प्लान करा कि आप एक टी शर्ट लेंगे और उसके लिए आपके माइंड में आपके बजट के अकॉर्डिंग एक मार्केट भी आपने प्लान कर लिया कि इस मार्केट में आपको आपके अकॉर्डिंग एक टी शर्ट मिल जाएगा, कलर डिजाइन क्या होगा वो भी आपका प्लान है। तो अब सोच करके आप उस मार्केट में जा ही रहे थे, मार्केट आ ही रहा था, मार्केट से जस्ट थोड़ी देर पहले ही एक दुकान पे डमी पर आपको ठीक वही चीज देखने को मिली जो चीज आप सोच करके आए थे। आपका मन करा जा करके उसको ले लूँ, लेकिन आपने क्या सोचा? आपने सोचा कि जब मार्केट स्टार्ट भी नहीं हुआ और स्टार्टिंग में ही सारी चीजें मिल रही हैं तो मार्केट के अंदर जाएँगे और दुकानों में देखेंगे तो पता नहीं क्या क्या मिल जाएगा। तो आपने इसको नहीं लिया। अभी आप मार्केट के अंदर जाते हैं और आप एक नहीं कई सारी चीजें आप उसको ऑप्शनल में आप देखते हैं कि क्या लें, क्या हो सकता है बेस्ट, क्या हो सकता है बेस्ट, क्या हो सकता है बेस्ट। ये सब चीजें सोचने के बाद, प्लान करने के बाद दिमाग में एक पल के लिए बात आएगा, यार जो स्टार्टिंग में देखा था ना वही बेस्ट था, क्योंकि वो उतना अंदर कुछ ऐसा कुछ दिखा नहीं। तो वापस रिटर्न जाओगे और वो शॉप पे जाओगे, अब उन चीजों को आप परचेस करने का डिसीजन ले लोगे। एक बात बताइए, अब आप परचेस करने का डिसीजन ले रहे हो, इतना टाइम वेस्ट होने के बाद, इतना जो है आपका जो है घूमने के बाद, अब आपने परचेस करने का डिसीजन लिया उसी चीज को जिसको आपने स्टार्टिंग में देख लिया था। ये डिसीजन आपने स्टार्टिंग में ही क्यों नहीं लिया? क्योंकि स्टार्टिंग में आपको नहीं रियलाइज था इस बात का कि वो आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड करेगा, आपको लगा था इससे भी बेटर सेटिस्फेक्शन देने वाली गुड्स अवेलेबल हो सकती हैं। जब आपने सभी ऑप्शंस को देख लिया, उस ऑप्शंस को देखने के बाद आप कंफर्म हो पाए, आप रियलाइज कर पाए कि नहीं, यहां पर आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, और इसी वजह से यहां पर क्या हुआ, आपको यहां पर आपने इसको परचेज करने का डिसीजन लिया। तो देखिए, consumer equilibrium का मतलब ये नहीं है कि अगर आप गाड़ी फरारी कार चलाएँगे तभी आपका equilibrium होगा, या फिर आप जो है फुल क्रीम मिल्क अगर आप कंज्यूम करेंगे तभी consumer equilibrium होगा। consumer equilibrium का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है हाई क्वालिटी का कंजम्पशन करना, बिल्कुल नहीं है। consumer equilibrium में एक गरीब से गरीब घर का जो बिलो दी पॉवर्टी लाइन है वो भी consumer equilibrium की स्टेज को अचीव करता है, रिच से रिच भी consumer equilibrium के स्टेज को अचीव करता है, और हम और आप जैसे मिडिल क्लास लोग भी consumer equilibrium के स्टेज को अचीव करते हैं। तो consumer equilibrium का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हाई क्वालिटी के गुड्स का कंजम्पशन करना, बस इसका मतलब इतना है कि जो आपकी गिवन इनकम है उस इनकम में जो भी ऑप्शंस हैं आपके सामने अवेलेबल, उनमें से अगर आप बेस्ट का सिलेक्शन कर पाते हो तो वो सिचुएशन आपका क्या हो जाता है, परचेस करने का डिसीजन ले लेते हो, और उस सिचुएशन में आप किसी भी तरह के चेंजेस को पसंद नहीं करोगे। अगर वो दुकानदार ने ये मन बना लिया कि इस बजट में ये बेस्ट है, पर दुकानदार कह रहा है ये रहने दो, कुछ और देख लो, आप कहोगे दे तो दो, नहीं देना तो मत दो। तो जब कंज्यूमर को रियलाइज हो जाता है कि इस बजट में उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल इससे मिलेगा, इससे बढ़िया कुछ और सेटिस्फेक्शन लेवल उसको नहीं दे सकता इस सेम बजट में, तो वो उसको बाय करने का डिसीजन लेता है, और जब वो डिसीजन लेता है तो उसमें किसी भी तरीके का चेंज वो एक्सेप्ट नहीं करता है। क्लियर है जी?
कोई बात नहीं, जिनका हिंदी मीडियम में है तो मुझे कमेंट कर, मेरा हिंदी में है ही को, कोई बात नहीं ना, हिंदी में है तो मटेरियल में अवेलेबल करवा दूंगा नेक्स्ट क्लासेस से, और बाकी जो है सेंटेंस है वो मैं हिंदी में ही बोल दूंगा। तो उपभोक्ता संतुलन से क्या तात्पर्य है? जब उपभोक्ता अपनी सीमित आय को विभिन्न वस्तुओं एवं सेवाओं पर, सीमित आय को, आपको पता है एक उपभोक्ता जो है उसके पास में आय क्या होती है, सीमित होती है, लिमिटेड होती है इनकम, और क्या वो पूरी इनकम एक ही जगह पर खर्च कर देता है? नहीं, विभिन्न प्रकार की वस्तुओं एवं सेवाओं पर इस प्रकार से खर्च करता है कि उसे अधिकतम संतुष्टि प्राप्त हो। सेटिस्फेक्शन मतलब संतुष्टि, तो वो उपभोक्ता संतुलन की अवस्था होती है। क्लियर है जी? हिंदी में है तो मैं हिंदी में भी डेफिनेशन आपको दूंगा, बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए। क्लियर है जी? तो जैसे यहां पर आप देख रहे हैं कि अब इन, अब क्या इन्होंने डिसीजन ले लिया इस चीज को बाय करने का, देन ये क्या हो गया, consumer equilibrium के स्टेज को अचीव कर लेते हैं। थोड़ी थोड़ी बातों को समझना जरूरी है, हिंदी इंग्लिश दोनों में चलेगी। What is meant by consumer equilibrium? अब वही चीज क्या कह रहा है, मैंने हिंदी में डेफिनेशन बोल दिया है। Consumers equilibrium refer to a situation under which he spends his given income on purchase of commodity in such a way that gives him maximum satisfaction and he feels no urge to change. Clear है जी? कोई डाउट? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर हम दो बातों को समझ चुके हैं अभी तक, दो चीजें हमारी ये क्लैरिटी आ चुकी है। फर्स्ट कि कंज्यूमर कौन होता है, दूसरा consumer equilibrium क्या होता है। तीसरा, अब मैं यहां पर आपके सामने एक क्वेश्चन है मेरा कि आप बताएं जरा कि यूटिलिटी किसे कहते हैं। मेरा क्वेश्चन क्या है, यूटिलिटी किसे कहते हैं, बताइए जी, यूटिलिटी किसे कहते हैं। ये जो यूटिलिटी वर्ड है ना डियर, बेसिकली कहां से बना है, यूटिलाइजेशन वर्ड से बना है। चैप्टर का नाम भी यूटिलिटी है, तो ये एक यूटिलाइजेशन वर्ड से बना है। अब यूटिलाइजेशन क्या होता है, यूटिलिटी क्या होता है, तो कई बार स्टूडेंट जनरली ये कहते हैं कि पावर और capacity of a commodity it's called utility, मतलब कि वस्तु के अंदर जो गुण पाया जाता है वही हमारे लिए उपयोगी होता है। ठीक है, तो ये हिंदी में इसको हम उपयोगिता बोलते हैं, हिंदी में इसको हम उपयोगिता कहते हैं कि वस्तु के अंदर पाए जाने वाला गुण उपयोगिता कहलाता है, मतलब कि पावर और capacity of a commodity it's called is called utility. तो डियर ऐसा बिल्कुल है, देखिएगा बहुत सारी चीजें हैं। पावर और कैपेसिटी की मैं बात करूं, बेसिकली यूटिलिटी का अगर आप सब्स्टिट्यूट अगर एक, एक सिंपल वर्ड देखेंगे ना तो सेटिस्फेक्शन को हम यूटिलिटी बोलते हैं।
आप उसको हिंदी में संतुष्टि बोल लीजिए, इंग्लिश में सेटिस्फेक्शन बोल लीजिए, और उसको economics के टर्म में आप उसको यूटिलिटी बोल दीजिए। तो कई बार मैं यूटिलिटी भी वर्ड यूज करूँगा, तो जनरली तो मैं यूटिलिटी ही वर्ड यूज करूँगा क्योंकि चैप्टर में आपका यूटिलिटी चैप्टर का नाम भी दिया हुआ है और यूटिलिटी वर्ड ही यूज करेगा, बट इसका मतलब आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए सेटिस्फेक्शन, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि पावर और capacity of a commodity it's called utility. तो देखिएगा पावर और कैपेसिटी तो दुनिया की हर चीज में है, सभी गुड्स एंड सर्विसेज में कोई ना कोई पावर एंड कैपेसिटी है। जैसे ये नॉनवेज ले लीजिए आप, इसके अंदर पावर कैपेसिटी है, प्रोटीन है इसके अंदर, ये जो है हंगर को सेटिस्फाइड करेगा, ये भूख मिटा सकता है। लेकिन अगर प्योर वेजिटेरियन अगर कोई है तो इसके अंदर कितना भी पावर और कैपेसिटी क्यों ना हो, ये इसको सेटिस्फेक्शन नहीं दे सकता है। तो क्या लिखेंगे आप, पावर और capacity of a commodity with satisfied human wants, it's called utility. वो हमारी वांट्स को सेटिस्फाइड कर रहा है, देन हमें उससे सेटिस्फेक्शन मिलेगा। अगर वो हमारी वांट्स को सेटिस्फाइड कर ही नहीं रहा है, चाहे कितना भी पावर और कैपेसिटी क्यों ना हो, तो वो हमारे, हमें उससे कोई सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। तो विद सेटिस्फाइड ह्यूमन वांट्स ये कहना जरूरी है। जैसे मान लीजिए, देखिएगा क्या संतुष्टि का स्तर ले रही हैं दोनों भारत, देखिएगा, उम्मीद करता हूं आपका भी मन जरूर करा होगा। तो यहां देखिएगा, अगर ये आइसक्रीम कंज्यूम करने से उसको एक सेटिस्फेक्शन मिलेगा, उस सेटिस्फेक्शन को हम क्या बोलेंगे, यूटिलिटी हम बोलेंगे। क्लियर है? और यूटिलिटी को हम बेसिकली क्या कहते हैं, बात समझ पाए आप? ये चीजें क्लियर है या नहीं है बताइए जरा। चलिए जी, अब स्क्रीन में जो चीजें थोड़ी कटेंगी उसको कर देंगे, ठीक है। अब आगे देखिए जरा, define the meaning of utility. तो यूटिलिटी क्या कह रहा है, यूटिलिटी इज द पावर और capacity of a commodity to satisfied human wants. Clear है जी? तो छोटी छोटी चीजें हैं, समझना है अभी टर्म्स को, फिर तभी तो हम आएँगे चीजों पे। अब हम समझते हैं यहां पर कि मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है, टोटल यूटिलिटी क्या होता है। एक जबरदस्त एग्जांपल लेते हैं, एक जबरदस्त एग्जांपल लेते हैं। आ, नेहा गुप्ता कह रहे हैं कि यूटिलिटी consumer equilibrium से कैसे डिफरेंट है। जब आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो यूटिलिटी है, और जब आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो consumer equilibrium है। जब आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो consumer equilibrium है। समझ गए? अभी देखिएगा कुछ एक एग्जांपल समझते हैं। अब मैं एक क्वेश्चन ले रहा हूं, उसको अगर आप एग्जाम्पल से कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ पाए तो आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी। फर्स्ट, मार्जिनल यूटिलिटी आपको समझ में आ जाएगा, आपको टोटल यूटिलिटी समझ में आ जाएगा, आपको law of diminishing marginal utility समझ में आ जाएगा, और आपको relationship between total utility and marginal utility भी समझ में आ जाएगा। तो एक एग्जांपल ले रहा हूं जिससे हम चार क्वेश्चंस को काफी स्टेप बाय स्टेप करके पकड़ेंगे, समझेंगे। पहले एग्जांपल को आप समझिए, मेरा एग्जांपल क्या है, हर चीज को क्लैरिटी के साथ में समझेंगे।
चलिए एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं। सबसे पहले देखिएगा, ये आपके सामने आप कुछ देख पा रहे हैं कि आइसक्रीम कंज्यूम करते हैं। चलिए ये क्या है, क्वांटिटी है, ठीक है जी। अब आप आइसक्रीम कंज्यूम करेंगे तो आइसक्रीम कर, कंज्यूम करने से आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल आएगा या नहीं आएगा, पहले बताइए। आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। मुझे एक बात बताओ आप कि आप हर चीज का एक मेजरमेंट होता है, आप देख लीजिएगा इवन आप कितना वेट आपने कैरी कर रखा है, इसका एक मेजरमेंट यूनिट है केजी, जिसमें एक्सप्रेस कर सकता हूं कि भैया दो किलो या पांच किलो। कितने आवर की क्लासेस है, वन आवर, इसको भी मैं मेजरमेंट कर सकता हूं भाई वन आवर की क्लासेस है। कितनी दूर से आप आ रहे हैं, वन किलोमीटर टू किलोमीटर, इसको भी हम मेजर कर सकते हैं। हर चीज को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं किसी न किसी यूनिट में। प्रैक्टिकल लाइफ में आपने इस चीज को जरा समझा भी है। मेरा सवाल आपके साथ में यह है कि जब दुनिया के हर एक चीज को न्यूमेरिकली एक्सप्रेस किया जा सकता है, किसी न किसी यूनिट में एक्सप्रेस किया जा सकता है, तो जो सेटिस्फेक्शन लेवल है, जो हम कंज्यूम करने के बाद जो हम फील करते हैं उस चीज को लेकर के, उस फीलिंग हम न्यूमेरिकली प्रैक्टिकल लाइफ में एक्सप्रेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, या प्रैक्टिकल लाइफ में आपने कभी उसको एक्सप्रेस करा है या नहीं करा है? तो आपका आंसर आएगा सर हमने किसी भी चीज का कंज्यूम किया है तो हमने अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को बस ऐसे ही बताया है आज तक कि हम ज्यादा सेटिस्फाइड हुए हैं या फिर कम सेटिस्फाइड हुए हैं, बट एग्जैक्टली यूनिट्स में हमने कभी बताया कि सेटिस्फेक्शन लेवल हम एग्जैक्टली कितना हम हमें अचीव हुआ है, कितना हमने सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है। इस चीज को हम, ये बात समझ में आया। अब मेरा सवाल यह है कि जब हर चीज को एक्सप्रेस करने की प्रैक्टिकल लाइफ में कोई ना कोई यूनिट्स और डिजिट में एक्सप्रेस किया जा सकता है, मेजर किया जा सकता है, तो सेटिस्फेक्शन लेवल मतलब प्रैक्टिकल लाइफ में अपने जीवन में आज तक संतुष्टि के स्तर को क्यों नहीं मापा गया है, क्यों नहीं मापा जा सका है किसी पर्टिकुलर यूनिट्स में? इसके कोई इकाई क्यों नहीं है, कोई मेजरमेंट इसकी यूनिट क्यों नहीं है? मेरे इस सवाल का आप जरा जवाब दीजिए। इस सवाल के जवाब में बहुत सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। कोई आंसर करेगा? आपके पास में दस सेकंड का मैं समय दे रहा हूं। आंसर नेहा गुप्ता ने काफी हद तक अपने आंसर, काफी हद तक आंसर को मैच किया है। चलिए मैं इसके बारे में बता देता हूं आपको। देखिए जरा, जनरली क्या होता है डियर कि हम किसी भी चीज से कितना सेटिस्फाइड हुए हैं ये उस गुड्स की क्वालिटी से ज्यादा हमारी वांट पे डिपेंड करता है। एक एग्जांपल समझाता हूं मैं आपको। मान लीजिए आपको बहुत तेज प्यास लग रही है, बहुत जबरदस्त प्यास लग रही है, और आप पहला गिलास जब पानी पीते हैं तो बताइए आपको क्या, कितना आनंद आता है, आप कितने सेटिस्फाइड हो जाते हैं।
लेकिन जब आप सेम ग्लास ऑफ वाटर उसी टाइम कंज्यूम करते हैं तो सेम ग्लास ऑफ वाटर पीने वाला भी वही, पानी भी वही, इससे पहले बड़ा मजा आया बट अब क्यों मजा नहीं आ रहा है बताइए? क्योंकि अब आपकी वांट जितनी स्टार्टिंग में थी, एक ग्लास पी लेने के बाद वो वांट को सेटिस्फाइड हुई है। सेकंड ग्लास ऑफ वाटर में अब आपकी इच्छा ही, आपकी वांट इतनी नहीं रही, आपके पास में नीड ही उतनी नहीं है, तो सेकंड ग्लास ऑफ वाटर आपको उतना सेटिस्फाइड नहीं कर सकता है। तो कहीं ना कहीं किसी चीज के कंजम्पशन से हमें कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, ये किन चीजों पर डिपेंड करता है, उसकी क्वालिटी पर या हमारी वांट्स पे? बताइए जरा, किस चीज पे डिपेंड करता है? ये हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। अगर आपको बहुत तेज भूख लग रही है तो आप बहुत सेटिस्फाइड होंगे अगर आप कंजम्पशन करते हैं। भूख नहीं है और कितनी मर्जी आ जाए तो आपको वो सेटिस्फाइड नहीं करेगा, आपको उतना मजा नहीं आएगा। तो ये हमारे किस चीज पे डिपेंड करता है? ये हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? तो अब आपको पता लग गया कि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी वांट्स पे डिपेंड करता है, और आपको पता है कि हमारी वांट्स सबकी एक जैसी नहीं हो सकती है। अब मुझे जितना प्यास लग रहा है जरूरी नहीं कि आपको भी उतना ही प्यास लगे, या मेरे साथ वाले को जरूरी नहीं उसको भी उतना ही प्यास लगे। किसी को मेरे से ज्यादा लग सकता है तो वही ग्लास वाटर उसको ज्यादा सेटिस्फाइड करेगा, किसी को मुझसे कम लग रहा है तो उसको मुझसे कम सेटिस्फाइड करेगा, मुझे अलग लेवल का सेटिस्फेक्शन लेवल देगा। तो सेम क्वालिटी की चीज जब हमारी वांट्स पे डिपेंड करेगा सेटिस्फेक्शन लेवल, तो डिफरेंट सेम चीज, same goods, different different satisfaction level देगा। तो कैसे इसका कोई पर्टिकुलर मेजरमेंट यूनिट हो सकता है? मेरी बात समझे नहीं समझे? इसीलिए इसका आज तक कोई भी मेजरमेंट यूनिट प्रैक्टिकल लाइफ में तो नहीं आया है। अब आप बताइए, अब आप जरा समझिए और जरा आप सोचिए कि जिसका कोई मेजरमेंट यूनिट ही नहीं है, जिसको लिखा ही नहीं जा सकता है, जिसको व्यक्त ही नहीं किया जा सकता है, उसको पढ़ाया कैसे जाएगा? समस्या आई या नहीं आई? मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लीजिए कि गांधी जी अभी है नहीं, ठीक है ना, या उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हमारे क्रांतिकारियों ने, भगत सिंह ने किस तरीके से देश को आजाद करा, वो चीजें है नहीं अभी हमारे सामने। तो उस कहानी को आप तक कैसे पहुंचाया जाए जो कहानी असली में घटित हुई है, सवाल ये है। तो एक तो उसको कहानी को वर्ड्स में लिख करके भी आपको एक रीडिंग से स्टोरी के थ्रू आप समझ सकते हो, लेकिन उसको एक्ट करवा कर करके वीडियो के फॉर्म में, पिक्चर के फॉर्म में, मूवी के फॉर्म में अगर आपके सामने लाया जाए तो उस कहानी को और आप इंटरेस्टिंग तरीके से समझ पाएंगे और समझने में और आपको आसानी रहेगी, ऐसा रहेगा। लेकिन आपने बहुत सारी मूवी देखी है महात्मा गांधी के ऊपर या फिर भगत सिंह के ऊपर। जब आप मूवी देखते हो तो क्या आपको ये लगता है कि ये सच में भगत सिंह है, ये सच वाला भगत सिंह है? नहीं, आपके दिल में भी आपको पता है कि ये एक एक्टर है, लेकिन तब भी उसकी एक्टिंग प्ले कर रहा है, तब भी स्टोरी तो फेक नहीं हो जाती है ना, स्टोरी तो ओरिजिनल होती है ना। तो आप अजम्पशन ले लेते हो क्या कि चलिए मान लीजिए ये गांधी जी हैं या फिर ये भगत सिंह है, और इस अजम्पशन से आप उस स्टोरी के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, देन आपको स्टोरी अच्छे समझ में आ जाती है। इसलिए यहां पर economics ने भी क्या करा कि भैया सेटिस्फेक्शन के ऊपर चैप्टर पढ़ाना है, लेकिन सेटिस्फेक्शन को मेजरमेंट करने के लिए, लिखने के लिए कोई प्रैक्टिकल लाइफ में यूनिट तो होता ही नहीं है।
तो उसके लिए भी क्या करा, एक एजम्पशन ले ली कि चलिए मान लेते हैं, समझाने के पर्पज से एक कैरेक्टर ले आते हैं कि सेटिस्फेक्शन लेवल को भी मेजर किया जा सकता है। जैसे वेट को केजी में एक्सप्रेस किया जा सकता है, डिस्टेंस को किलोमीटर में एक्सप्रेस किया जा सकता है, टाइम को आवर में एक्सप्रेस किया जा सकता है, इवन जो इनविजिबल थिंग्स है लाइक टेम्परेचर उसको भी डिग्री सेल्सियस में एक्सप्रेस किया जा सकता है। उसी तरीके से सेटिस्फेक्शन लेवल को, सेटिस्फेक्शन लेवल को मतलब यूटिलिटी को भी एक्सप्रेस किया जा सकता है। क्लियर है? किसमें? यूटिल्स में। मेरी बात समझे? तो सेटिस्फेक्शन लेवल को जिसमें भी हम एक्सप्रेस करते हैं उसको केजी किलोमीटर नहीं बोलोगे कि दो किलो का मजा आया, नहीं, टू यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, आप ऐसे कहेंगे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? क्लियर है? कोई डाउट? वॉइस ब्रेक हो रही है, ऑडियो की प्रॉब्लम कितने बच्चों के साथ में? जल्दी जल्दी से बताइए जी, ऑडियो की प्रॉब्लम कितने स्टूडेंट के साथ में है? क्योंकि यहां से तो ठीक, अ, ओके की रिपोर्ट आ रहा है। ऑडियो प्रॉब्लम, वॉइस प्रॉब्लम, अब देखिएगा, अब ठीक है, अब वॉइस प्रॉब्लम में कोई डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो अब मेरा क्वेश्चन क्या आ गया था, अब मैं अपने, अ, क्वेश्चन पे आ गया हूं, जिससे कि हम दो से तीन सवाल आज की क्लास में कवर करेंगे काफी आसानी से। आप बस समझते जाइए, देखते जाइए। देखिएगा, एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं इसको कि आपके पास में आप आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हैं और ये कुछ आपके पास में क्वांटिटी आइसक्रीम की, और ये क्वांटिटी आपके पास में फर्स्ट आइसक्रीम अगर आप कंज्यूम करेंगे, जो ये फर्स्ट आइसक्रीम कंजम्पशन कर रहे हैं, तो मैं मान लेता हूँ, अज्यूम कर लेता हूँ कि मान लीजिए आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। अब उसको मैंने बता दिया कि सेटिस्फेक्शन लेवल को भी हम डिजिट में एक्सप्रेस कर सकते हैं वो यूटिल्स के फॉर्म में। तो चलिए आपको यहाँ पर मिला दस यूटिल्स, टेन यूटिल्स आपको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, ठीक है जी। और आप जैसे ही नेक्स्ट आइसक्रीम का कंजम्पशन करेंगे, ये तो फर्स्ट आइसक्रीम से आपको आपको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, लेकिन जैसे ही आप नेक्स्ट आइसक्रीम का कंजम्पशन करेंगे तो नेक्स्ट आइसक्रीम से आप मुझे बताइए कि आपको दस यूटिल लेवल मिलेगा या पीछे से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा या पीछे से कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। अगर इक्वल मिलेगा तो क्यों मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा तो क्यों मिलेगा, कम मिलेगा तो क्यों कम मिलेगा। तो आप भी जानते हैं कि नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिलेगा जी, आप जरा बताइए कमेंट करके। नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल जो है वो कम मिलेगा, गारंटीड है। अब कम कितना मिलेगा, हमें तो सर एक बस समझाने के पर्पज से डिजिट का यूज कर रहे हैं, आप कुछ भी ले सकते हैं, साढ़े नौ, नौ, आठ, सात, पाँच ले लीजिए, बस ये बताना है कि कम मिलेगा, ठीक है। ये एक इमेजिनरी टेबल है, तो कम मिलेगा। अब आपने सही बताया, क्यों कम मिला ये बता दीजिए जरा मुझे। कम इसलिए मिला आपको क्योंकि आपको पता है कि जबकि कंजम्पशन है, गुड्स भी वही है, प्राइस भी वही है, सब कुछ तो सेम टू सेम है, फिर आप नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल कम क्यों मिल रहा है? नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल कम इसलिए मिल रहा है क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी वांट्स, हमारी नीड्स पे डिपेंड होता है, और जैसे जैसे आप किसी भी यूनिट का कंजम्पशन करते चले जाएँगे आपकी वांट्स सेटिस्फाइड होती चली जाएगी और आपकी वांट्स कम रह जाएगी उस चीज़ को लेकर के, तो सेम क्वालिटी आपको कम सेटिस्फाइड करेगा क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। तो फर्स्ट आइसक्रीम के बाद सेकंड में कम आया सेटिस्फेक्शन लेवल, इसी तरीके से थर्ड में आपका और कम हो जाएगा, फोर में और कम, फिफ्थ में और कम। लेकिन आप भी समझते हैं कोई भी चीज़ आपकी कितनी भी फेवरेट क्यों ना हो, एक टाइम ऐसा जरूर आएगा जब आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो जाएँगे। अगर, अगर आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करेंगे तो आपके मन में सवाल होगा, सर हम तो बचपन से खाना खा रहे हैं, आज तक फुल्ली सेटिस्फाइड नहीं हुए, कल फिर खाएँगे, अभी देखो आपकी क्लास के बाद खाएँगे, अभी खाने पे बैठते नहीं बैठते। डियर कंटिन्यूसली कंजम्पशन की बात चल रही है, तो अगर आप कंटिन्यूसली बैक टू उसी समय कंजम्पशन करेंगे, कोई चीज़ कितनी भी फेवरेट क्यों ना आ जाए आपकी, एज अ रैशनल कंज्यूमर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल एक टाइम पर ऐसा आएगा कि आप फुल्ली जब सेटिस्फाइड हो जाएँगे, आपकी वांट पूरी तरीके से फुलफिल हो चुकी होगी, तो वहाँ पर आपको जीरो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। हाँ, अगर इसके बाद भी कोई फोर्सफुली आपको खाना खिला दे तो उसके बाद, या फिर आइसक्रीम खिला दे, तो ये आपका यूटिलिटी आपके डिसयूटिलिटी में आपका कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं एच, समझिएगा पहले, एच यूनिट से मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन लेवल होता है ना, ये क्या है, ये एक ही यूनिट से तो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो जो ईच यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है ना एक सिंगल यूनिट से, उसको हम बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। क्या बोलते हैं इसको हम? इसको हम बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। यूटिलिटी का मतलब क्या हो गया जी? एमयू, ठीक है। वो भी किसमें, किस फॉर्म में बताया जा रहा है आपको, ये यूटिल्स में मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो मार्जिनल यूटिलिटी होता है। दूसरी बात, मार्जिनल यूटिलिटी मतलब कोई भी कमोडिटी आपकी फेवरेट क्यों ना हो, कितनी फेवरेट क्यों ना हो, उसका बिहेवियर कैसा होगा अगर आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते हैं तो उसका बिहेवियर क्या होगा, वो डिक्लाइन होता चला जाएगा, क्योंकि आपके वांट्स पे डिपेंड करेगा और आपके वांट्स धीरे धीरे सेटिस्फाई होती चली जाएगी। इसी को हम क्या बोलते हैं, law of diminishing marginal utility. मेरी बात समझे, ये चीजें क्लियर है? तो जैसे जैसे आप किसी यूनिट का कंजम्पशन करते चले जाएँगे वैसे वैसे आपका जो है सेटिस्फेक्शन लेवल डिक्लाइन होगा। क्लियर है? अब बात करता हूं यहाँ पर मैं टोटल यूटिलिटी की। तो टोटल यूटिलिटी क्या होता है इसको भी समझते हैं जरा हम। देखिएगा, फर्स्ट आइसक्रीम से कितना सेटिस्फेक्शन मिला आपको, 10 यूटिल, और सेकंड से कितना आपको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, 8 यूटिल्स। तो अब तक जितने भी यूनिट का कंजम्पशन हुआ है उन सभी यूनिट से टोटल मिलाकर कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, ये टोटल यूटिलिटी होता है। और एक सिंगल यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है, देखिए अभी अब तक जितना भी कंजम्पशन करा है उन सबसे कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है, क्या है यूटिलिटी। मेरी बात समझे? तो एक से तो अभी तक एक, अब तक कितना कंजम्पशन कर लिया, 2 यूनिट, तो मैं यहाँ पे यूनिट मेंशन कर देता हूं, first, second, third, four, fifth, six and seven. ठीक है जी। तो बताइए जरा, सेकंड का 8, तो दोनों से कितना मिला आपको, 18। थर्ड से आपका 6, तो तीनों से कितना आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, 24। फोर से आपको 4, तो कितना 28 हो गया चारों से। फिफ्थ से आपको 2 मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, तो आप पांचों से 4 से तो 8 है, तो पांचों से कितना हो गया आपके पास में, 30। और आपको जब 0 मिला तो क्या आप इसमें कुछ एडिशन हो पाएगा, नहीं, एज इट इज रहेगा, उसका नेगेटिव मीन्स ये। तो बच्चे आपको समझना होगा टोटल यूटिलिटी क्या होता है। अब तक आपने जितने भी यूनिट का कंजम्पशन करा, साउंड प्रॉब्लम ज़्यादा है तो डियर एक बार चेक करना पड़ेगा, और चेक ये क्लास को फिर लाइव से हटने के बाद ही चेक हो पाएगा। बाकी दूसरा मैं देख लेता हूँ इसमें, एक सेकेंड होल्ड करें बस।
अब बताइए, अब वॉइस आ रही है? वॉइस आ रही है जी? अब क्लियर है? आगे कंटिन्यू करें जी। चलिए अब सामने देखिएगा क्या है। सबसे पहले बताइए मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब क्या था? ठीक है जी, अब वॉइस क्लियर है, आगे कंटिन्यू करते हैं। समझिएगा जरा, एक ही चीज़ को रिपीट करना पड़ रहा है क्योंकि कुछ ऑडियो प्रॉब्लम आई थी, वो जो है ठीक कर, ठीक हो चुकी है। हाँ जी, सामने देखिए अब, तो मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है कि अगर आप एक सिंगल यूनिट के कंजम्पशन से जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है वो मार्जिनल यूटिलिटी है। और अब तक जितने भी यूनिट का आपने कंजम्पशन करा उन सभी यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलता है वो आपका क्या होता है, वो आपका टोटल यूटिलिटी आपका वो रहता है। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई बताइए जरा, कोई डाउट किसी स्टूडेंट को?
सब्जेक्ट ये क्लियर है? कोई डाउट है आपको? तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे, जरा समझिएगा, इस चीज को समझने की आप कोशिश करो, क्या कि आपको बताएँ जरा, मुझे एक चीज मुझे आपसे जानना चाहूँगा मैं कि चलिए यहाँ पे मैं इसको मिस कर देता हूँ। आप बताइए कि मुझे दो यूनिट पे टोटल जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है दो यूनिट पे, वो मुझे मिला है अट्ठारह यूटिल्स का टोटल मिला है, मतलब कि पहला दोनों को मिला करके टोटल सेटिस्फेक्शन अट्ठारह मिला है। अब बताइए तीसरे पर जो मुझे तीन यूनिट पे मुझे टोटल सेटिस्फेक्शन में मिला है चौबीस मिला है, तो दो यूनिट का कंजम्पशन करा तो अट्ठारह और एक और का कंजम्पशन करा तो अब तक टोटल तीन यूनिट में मुझे चौबीस का सेटिस्फेक्शन में मिला है। तो बताइए मुझे थर्ड से कितना मिला है, मुझे एक सिंगल यूनिट थर्ड आइसक्रीम ने मुझे कितना सेटिस्फेक्शन लेवल दिया है, मुझे बताएँगे आप मार्जिनल यूटिलिटी थर्ड का कितना है, ये बताइए जरा। तो थर्ड से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है आपको? तो मुझे थर्ड से मिला है दो से अठारह और तीन से अब तक टोटल चौबीस मिल चुका है, तो थर्ड से कितना मिला है मुझे सिक्स मिला है, है ना। तो ये सिक्स कैसे मैंने फाइंड करा, marginal utility of third unit equals to total utility तीन यूनिट तक का और टोटल यूटिलिटी दो यूनिट तक का आप माइनस कर देंगे तो आपके पास में एमयू आ जाएगा ना। क्लियर है जी? तो यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या रहेगा आपके पास में, MU N terms equals to total utility N terms, और फिर टोटल यूटिलिटी एन टर्म से एक पीछे वाले टर्म तक का और माइनस करेंगे तो ये आपके पास में एमयू का फॉर्मूला बन जाएगा। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? अगर आपको जिस यूनिट का आपको मार्जिनल यूटिलिटी चाहिए तो आप ऐसे ही उसको निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं हम यहाँ पे टोटल यूटिलिटी की। तो जी टोटल यूटिलिटी मुझे चाहिए, मान लीजिए कि मैं यहाँ पर इसको इरेज कर रहा हूँ, टोटल यूटिलिटी में इरेज कर रहा हूँ, ठीक है जी। अब बताइए फर्स्ट पे कितना मुझे सेटिस्फेक्शन मुझे चाहिए टोटल यूटिलिटी तीन यूनिट का, तो मैं आपको बता रहा हूं कि फर्स्ट पे कितना मिला दस, तो टोटल यूटिलिटी कितनी होगी हमारे पास में, हमारे पास में टी यू हो गया दस। सेकंड पे मिला आठ, तो दोनों पर टोटल कितना हो गया सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा अट्ठारह, ठीक है। और थर्ड में मिला सिक्स, तो कितना हो गया हमारे पास में तीनों पे मिला करके ट्वेंटी फोर। तो मतलब टी यू थर्ड यूनिट का लेना होगा तो मुझे M U first, M U second और एम यू थर्ड अगर मैं करता हूं इसको ऐड, तो मेरे पास में क्या आ जाएगा टोटल यूटिलिटी आपके पास में थर्ड टर्म तक आ जाएगा। इसके लिए फॉर्मूला क्या बना, T U N terms equals to T U first, sorry M U first plus M U second and till M U N term. Clear है जी? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को? कौन सी, रुक जाओ वेट करो। ये क्लियर है आपको?
बताइए कोई डाउट? ये फॉर्मूला कहां से आया बता सकते हैं आप इस चीज को? समझ गए जी? कोई डाउट किसी को? तो अब आपको यहां पर तीन बातें समझ में आई हैं फिलहाल। एक तो आपको समझ में आ गया कि एमयू क्या है, एक आपको समझ में आ गया टीयू क्या है, एक आपको समझ में आ गया कि law of diminishing marginal utility क्या है। वन बाय वन हम चीजों को समझते हैं। देखिएगा, फर्स्ट आइसक्रीम से मान लीजिए, मैं और अच्छे समझाता हूं कि टीयू एमयू क्या है। इससे आपको 10 यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, तो ये क्या है आपको एक सिंगल आइसक्रीम से सेटिस्फेक्शन लेवल जो मिलता है एमयू है। इससे आपको जो है 10 का मिला, इससे आपको 8 का मिला और इससे आपको 6 का मिला। ये सारे के सारे एमयू है। ये क्या है? एमयू है। ये मार्जिन यूटिलिटी है, ये भी मार्जिन यूटिलिटी है और ये भी आपके पास है मार्जिन यूटिलिटी है। लेकिन इन सभी तीनों आइसक्रीम से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिला, तीनों से कितना मिला? तो तीनों से आपके पास 18 6 24 आपको मिला। तो इसको हम टोटल यूटिलिटी कहते हैं। मेरी बात समझे? तो ये टोटल यूटिलिटी आपका होता है। क्लियर है? कोई डाउट? समझ में आ गया जी? अब क्या कह रहा था? Define the meaning of total utility. Total utility refer to the total satisfaction obtained from the consumption of all possible unit of a commodity. It measures the total satisfaction obtained from consumption of all units. सभी इकाइयों का उपभोग करने से जो कुल संतुष्टि का स्तर प्राप्त होता है उसे हम क्या कहते हैं? कुल उपयोगिता बोलते हैं। और इसका अपना एक फार्मूला आप समझ लीजिएगा बस कि T U N equals to M U one plus M U two plus M U three till M U nth term. Clear है जी? मार्जिनल यूटिलिटी एक सिंगल यूनिट से जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उसको आप क्या कहोगे? मार्जिनल यूटिलिटी बोलोगे। सीमांत उपयोगिता कहते हैं इसको। तो क्या कह रहा है? Marginal utility is the additional utility derived from the consumption of one more unit of the given commodity. एक अतिरिक्त इकाई का उपभोग करने के बाद जो कुल उपयोगिता में वृद्धि होती है वो वृद्धि सीमांत उपयोगिता होती है। मेरा कहने का मतलब है कि जैसे आप देखें एग्जाम्पल के लिए, इस चीज को जरा समझिएगा कि एक, एक एक्स्ट्रा यूनिट का आप कंजम्पशन कर रहे हैं तो टीयू में कितना आपका ग्रोथ हुआ है? टीयू में कितना ग्रोथ हुआ आपका? 8 का ग्रोथ हुआ। वो एक 8 का ग्रोथ क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने एक एक्स्ट्रा यूनिट का कंजम्पशन करा, तो वो जो ग्रोथ है वो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं? एमयू बोलते हैं। तो एमयू का डेफिनेशन में लिखते हैं कि change in TU is also called MU. तो चेंज इन टीयू, तो चेंज इन टीयू, तो चेंज इन टीयू with respect to change in quantity. तो एमयू का एक और आपका ऑल्टरनेट स्ट्रक्चर है, ऑल्टरनेट फॉर्मूला है कि आपके पास में इसमें जितना भी चेंज आया 8 और यहाँ पे क्वांटिटी में चेंज आया आपका 1, तो आपको मार्जिनल कितना मिला आपका 8 मिला। मेरी बात समझे या नहीं समझे बताइए जी, क्लियर है या नहीं है? बुक कोई सी नहीं लेनी है, जो मेरा स्टडी मटेरियल है यही आपको एज अ पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा। देखिएगा जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको पढ़िए, आंसर कैसे लिखना है सेम वैसे ही मैं आपको आंसर अच्छे से रिसर्च करके आपको आंसर दे रहा हूं। ये सफिशिएंट है, इसके आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है। दूसरी बात आपको यह है कि मैं हर क्वेश्चन को जब पढ़ाऊंगा तो साथ के साथ बता दूंगा कौन सा क्वेश्चन जो 100% गारंटी के साथ पेपर में आएगा, जिसको मैं 5 स्टार क्वेश्चन बोल दूंगा तो समझ आइएगा पेपर में ये आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Explain the law of diminishing marginal utility, इसके बारे में हमने ऑलरेडी इसको अच्छे से समझ लिया, पढ़ लिया। The law states as more and more units of a commodity are consumed, marginal utility of satisfaction derived from a successive unit goes on falling. मतलब जैसे जैसे हम किसी भी वस्तु का लगातार उपभोग करते हैं तो हर अगली इकाई प्राप्त होने वाला संतुष्टि का स्तर गिरता चला जाता है। क्यों भैया? हर नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कम क्यों होता चला जाता है? क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किसी गुड्स की क्वालिटी पे नहीं, हमारी वांट्स पे डिपेंड करता है। अगर हमें हमारी वांट्स ज्यादा है तो वो चीज हमें ज्यादा सेटिस्फाइड करेगी, अगर हमारी वांट्स कम है तो वो सेम चीज हमें कम से कम सेटिस्फाइड करेगी। क्लियर है जी? कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। कोई डाउट? कोई डाउट है तो पूछो जी। क्लियर है? हाँ जी, आगे बढ़े। एग्जाम्पल ले रहा है, suppose a hungry man wants to eat the first chapati which he eats will give maximum satisfaction level 100 utils. कोई एक भूखा व्यक्ति है, एक चपाती का उपभोग करता है, एक चपाती कंज्यूम करता है, उसको 100 यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। पर सेकंड चपाती उसको कितना देगा सेटिस्फेक्शन लेवल? फर्स्ट जितना नहीं देगा, उससे कम देगा। क्यों उससे कम दे रहा है सेकंड चपाती, जबकि कंज्यूमर वही है, चपाती वही है? क्योंकि अब फर्स्ट चपाती कंजम्पशन करने के बाद उसका पार्ट ऑफ हंगर क्या हुआ, सेटिस्फाइड हो गया, उसकी वांट्स पहले जितनी नहीं है, पहले से कम है, इससे सेटिस्फेक्शन लेवल पहले से कम मिलेगा। Suppose he gets 80 utils from the second chapati, for the same reason let utility from the third chapati by 50 utils, from the fourth be 25 utils. It is just possible may get the zero utility. हो सकता है कि भैया जब पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हो जाए तो उसका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है जी? ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए। अब हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, relationship between total utility and marginal utility. ठीक है, इसको जरा समझते हैं हम। मैं अपने एग्जाम्पल पे वापस लेकर के जाता हूं, इसे समझिएगा जरा।
इसी पर वापस आते हैं। मैंने यहाँ पर आपको दोनों चीज़ें बनाई हैं, एम यू और टी यू दोनों बनाया है। खैर ये आपको बहुत ज़्यादा इस पर मैंने लिख दिया है, मैं उसको इरेज भी नहीं कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि वो आपके पास में एज अ पीडीएफ आ जाएगा। हाँ, मैं यहाँ पर दोबारा से लिख देता हूँ इन चीज़ों को, जो हमने क्या समझा। Quantity, first ice cream, second, third, four, fifth, ठीक है, देखिए जरा, quantity first, second, third, four, fifth, six, seven. हर यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन मार्जिनल यूटिलिटी दस, आठ, छः, चार, दो, जीरो एंड माइनस दो। टी यू टोटल यूटिलिटी, भैया फर्स्ट से दस मिला तो मेरे पास में कितना कलेक्ट हुआ है, दस। सेकंड से आठ मिला तो अब तक दोनों से कितना हो गया है, अट्ठारह। मेरी बात समझे या नहीं समझे? मेरा कहने का मतलब है टीयू का अपना कुछ भी खुद का नहीं है, टीयू डिपेंड पूरी तरीके से एमयू पे करता है। एमयू आएगा तो टीयू में एडिशन होगा, एमयू नहीं आएगा टीयू में एडिशन नहीं होगा, एमयू नेगेटिव होगा टीयू डिक्लाइन हो जाएगा। मान लीजिए जैसे आपने एक टैप के नीचे, एक नल के नीचे एक बाल्टी रख दी आपने और टैप से पानी निकल रहा है, तो वो बाल्टी को भरता चला जाएगा, भरता चला जाएगा, भरता चला जाएगा, तो जो पानी आ रहा है वो मार्जिनल यूटिलिटी है, और जो टैप में इकट्ठा हो, जो आपके बकेट में इकट्ठा हो रहा है वो क्या टोटल यूटिलिटी है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? अब पानी की रफ्तार चाहे ज्यादा हो या कम हो, बट पानी तो आ ही रहा है ना, तो टीयू तो गेन होगा ही होगा। तो मेरा कहने का मतलब है कि एमयू आपका, एमयू जो है वो भले ही डिक्लाइन हो रहा है बट आ तो रहा है ना, हर नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन मिल तो रहा है ना, तो आपका टीयू क्या होगा, जब तक आपका एमयू पॉजिटिव रहेगा और आपको आ रहा है तो एमयू आपका ग्रोथ ही करेगा। एमयू भले वो डिक्लाइन हो बट एमयू, अगर आप पानी की स्पीड को कम कर देंगे नलके की, बट पानी आ रहा है तो क्या बाल्टी भरेगी नहीं? बाल्टी तब भी भरेगी। तो मेरा कहने का मतलब है भले ही एमयू डिक्लाइन हो रहा बट पॉजिटिव है तो आपका टीयू तो इंक्रीज होगा ही होगा, टीयू इंक्रीज होगा ही होगा। मेरी बात समझे? क्लियर है जी? अब देखिएगा जब आपका एमयू जीरो आ जाए हो जाएगा, मतलब आप कुछ पानी आया ही नहीं, तो जितना पानी भर चुके हो वो मैक्सिमम है। तो मेरा कहने का मतलब है टीयू अब आपका मैक्सिमम होगा। अब आप कहोगे सर यहाँ भी तीस है, यहाँ भी तीस है, तो आप इसको क्यों मैक्सिमम कह रहे हो डियर? क्योंकि वो इससे पहले उसको रियलाइज नहीं था कि ये मैक्सिमम है। जब उसके पास में जीरो आया तब उसने इस चीज को रियलाइज किया कि उसके पास में क्या है, ये मैक्सिमम है। क्लियर है जी? तो एक टाइम पे क्या हो जाएगा उसके पास में, ये आपका दस, अट्ठारह, चौबीस, चार से अट्ठाईस, फिर तीस एंड अगेन आपका तीस, और उसके बाद नेगेटिव मतलब क्या हो जाएगा अट्ठाईस। तो क्या तीन पार्ट में इसका रिलेशन समझने की आप कोशिश करो। एक सेगमेंट ये रहा और एक सेगमेंट इसमें जो है ये है और एक सेगमेंट ये है। तीन सेगमेंट में रिलेशन को समझिएगा जरा। फर्स्ट आपका ये सेगमेंट है, सेकंड आपका इस पार्ट में और थर्ड इस पार्ट में। फर्स्ट में क्या हो रहा है, फर्स्ट में जब आपका एमयू मार्जिनल यूटिलिटी डिक्लाइन हो रहा है बट पॉजिटिव है तो आपका टीयू में तो एडिशन होगा ही, तो टीयू आपका इंक्रीज होगा। सेकंड में क्या हो रहा है, जब आपका यहाँ पर एमयू आपका जीरो है तो एडिशन होना बंद हो जाएगा, तो टीयू जो जितना भी बना है अभी तक वो मैक्सिमम है। और जब एमयू आपका नेगेटिव होगा तो टीयू क्या होगा आपका मैक्सिमम होगा। क्लियर है जी? अगर आप डायग्राम को बनाएं, डायग्राम की अगर मैं बात करूं तो कैसे बनाएंगे जरा समझिएगा। सबसे पहले मैं मार्जिनल यूटिलिटी की बात करता हूं। चलिए देखिए, total utility, origin, Y axis and X axis, ठीक है जी। और आपको पता है जनरली एक जो ग्राफ होता है हमारा कुछ वो इस तरीके से होता है जो हमने टेंथ में किया है। ये आपका एक्स एक्सिस होता है, ये एक्स नेगेटिव होता है, ये वाई एक्सिस होता है, ये वाई नेगेटिव होता है। जितना आप आगे चलते जाते हैं उतना डिजिट आपका बढ़ता है, जितना ऊपर जाता है उतना डिजिट आपका बढ़ता है। तो यहाँ पर मैं पॉजिटिव एक्सिस को फॉलो कर रहा हूँ, तो ये मेरे पास में वाई एक्सिस और ये मेरे पास में एक्स एक्सिस, ठीक है। अब देखिएगा सबसे पहले यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं यहाँ पर टीयू का डायग्राम अगर बनाता हूँ तो टीयू में ग्रोथ हो रहा है या नहीं हो रहा है? दस, अठारह, चौबीस, अट्ठाईस, तीस, टीयू पहले बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन देखिए बढ़ने का मतलब क्या होता है, उसका ग्रोथ को भी देखते हैं तब डायग्राम डिसाइड होता है। आपको मेरी बात समझ नहीं होगी, पहले आप समझिएगा बढ़ने का मतलब क्या होता है। देखिएगा तीन मतलब है बढ़ने के, एक तो आपका दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, ये भी इंक्रीज ही हो रहा है। एक दस, ग्यारह, तेरह, सोलह, पच्चीस, ये भी इंक्रीज ही हो रहा है। एक आपका दस, बीस, अट्ठाईस, चौंतीस, पैंतीस, ये भी इंक्रीज हो रहा है सर, तीनों ही इंक्रीज हो रहे हैं। तो सिर्फ इंक्रीज होने पे फोकस मत कीजिए, उसके रेट पर भी आप ध्यान रखिएगा। जैसे ये इंक्रीज हो रहा है तो क्या हुआ, दो, देन दो, एन दो, एन दो, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट रेट बोलते हैं। कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है, ठीक है जी, क्लियर है। और कांस्टेंट रेट, और इसको हम क्या कहेंगे, यहाँ पर क्या इंक्रीज हुआ आपका एक, यहाँ पे कितना हुआ दो, और यहाँ पे क्या हुआ तीन, और यहाँ पे कितना हुआ नौ। तो आपका जो इंक्रीज हो रहा है वो जो रेट है, जो ग्रोथ है, वो आपका इसे इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज कहते हैं। इसको क्या कहते हैं हम, इंक्रीजिंग रेट बोलते हैं इसको हम। और यहाँ पर कितना हुआ, प्लस बीस हुआ, और फिर कितना हुआ, प्लस आपका सॉरी प्लस दस हुआ, फिर प्लस आठ हुआ, फिर प्लस कितना हुआ छः हुआ, और फिर प्लस कितना हुआ आपका एक हुआ। तो यहाँ पर क्या ग्रोथ है आपका, ग्रोथ तो है बट इसे डिक्रीजिंग रेट कहते हैं। तो आपको इन बातों को समझना होगा, आगे आपके लिए आसान होगा। शुरू शुरू में तो हर एक बात मुझे बतानी होगी जिससे आगे इन चीज़ों को आप समझ पाएँ कि मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखिए कांस्टेंट रेट में तो क्या होता है कि कांस्टेंट रेट में आप इस बात को समझिएगा, स्ट्रेट लाइन बनता है, ठीक है। कांस्टेंट रेट में क्या रहता है, स्ट्रेट लाइन बनता है। अगर मैं यहां पर एमयू की बात करूं, देखेंगे तो टीयू क्या है, टीयू का डायग्राम बना रहा हूं पहले मैं। टीयू में ग्रोथ कैसा है, आठ, फिर कितना हुआ छह, फिर कितना हुआ चार, फिर कितना हुआ दो, फिर कितना हुआ जीरो। मतलब टीयू में ग्रोथ तो हो रहा है, लेकिन टीयू में जो टीयू के अंदर आपका यहाँ पर ग्रोथ हो रहा है डियर, वो टीयू के अंदर जो ग्रोथ आपका है, ये ग्रोथ कैसा है? इंक्रीजिंग रेट से आपका हो रहा है ना ग्रोथ। तो जब भी इंक्रीजिंग रेट से ग्रोथ हो आपका, तो आप किस तरीके से बनाएंगे, ये कुछ इस तरीके का कर्व बनेगा, ऐसा कर्व बनेगा इंक्रीजिंग रेट से, ठीक है जी, क्लियर है। और सॉरी डिक्रीजिंग रेट से, क्योंकि इंक्रीज कैसा हो रहा है, ये ये इंक्रीज तो हो रहा है, बट किससे हो रहा है ये, ये आपका डिक्रीजिंग रेट से हो रहा है। तो कभी भी डिक्रीजिंग रेट से कोई भी चीजें बढ़ रही हो तो आप उसको ऐसे बनाएंगे, ठीक है। क्यों, इसके पीछे क्या लॉजिक है वो भी समझ लीजिए, क्या फर्क पड़ जाता है इससे, समझिएगा। जैसे कि ये डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, तो ये इसलिए ऐसा बनाते हैं डायग्राम हम। जैसे मान लीजिए ऐसे बनाया मैंने, तो यहाँ देखिएगा, जैसे मैंने एक बढ़ाया तो ये इंक्रीज होगा वाई एक्सिस, फिर मैंने एक बढ़ाया तो वाई फिर इंक्रीज हुआ, फिर मैंने एक बढ़ाया, फिर ये भी बढ़ा, फिर मैंने एक्स पे बढ़ाया। तो आप ग्रोथ देखिए, पहले इतना ग्रोथ, फिर इतना ग्रोथ, फिर कम और, और कम, तो ग्रोथ पहले कंपेरेटिवली कम होता चला जा रहा है। तो जब भी डिक्रीजिंग रेट से कोई चीज इंक्रीज हो तो आप क्या करेंगे, उसमें आपका डायग्राम आपका कुछ इस तरीके का रहने वाला है। और टीयू हुआ ही ऐसा है, इंक्रीज हुआ है बट डिक्रीजिंग रेट से, क्यों? क्योंकि ये मार्जिनल यूटिलिटी पे डिपेंड होता है और मार्जिनल यूटिलिटी हर बार पहले से कम ही आएगा क्योंकि ये हमारे सेटिस्फेक्शन लेवल पे डिपेंड होता है। और टीयू ऐसे बन करके फिर एक टाइम पर ऐसा आएगा कि मैक्सिमम होकर के फिर डाउन होगा, क्योंकि टीयू एक टाइम पे फॉल भी होता है। मेरी बात समझे? और बात करें यहाँ पर अगर हम अब मार्जिनल यूटिलिटी की, तो मार्जिनल यूटिलिटी के फॉर्म में आप डायग्राम ऐसा बना सकते हैं। टीयू क्या है, मैक्सिमम, वहां से एक लाइन ड्रॉ कर दें, ठीक है। अब आपको क्या करना है यहाँ पर कि मार्जिनल यूटिलिटी के केसेस पे यहां पर से आप ये जहां पे ये डाउन हुआ है आपका, जहां ये डाउन हुआ है आपका, वहां से आपको क्या करना है, इसको लाइन को, लाइन को आपको पास कर देना है। ये बताएगा क्या कि जब तक आपका एमयू, जब तक आपका ये आपका मार्जिनल यूटिलिटी हो गया, जब तक आपका एमयू पॉजिटिव है तो टीयू आपका इंक्रीज हो रहा है, जब आपका एमयू जीरो हो गया तो टीयू आपका मैक्सिमम है, और जब आपका एमयू नेगेटिव हो गया तो टीयू आपका फॉल हो गया। तो ये आपका क्या है, relationship between MU TU. Clear है जी? ये बताइए, बातें समझ में आपको आ पाई या नहीं आ पाई, बताएं जरा, क्लियर है? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को? तो यहां तो, तो डे वन था जो कि आपको पीछे से ही आपका बेस बनाया गया है, लेकिन अगर आप आगे देखेंगे अब क्वेश्चंस, ये तो डे वन तो आपका हमेशा हर चैप्टर का ऐसे ही रहेगा, जो कि पीछे वाला आपको रिमाइंड करवाया जाएगा, जिससे टर्म आपको पता लग पाए। अब देखेंगे क्या है, explain the law of equi marginal utility, show how the demand curve can be derived from the marginal utility. ये चीजें आपके पेपर में आएंगी जो आपको नया पढ़ने को मिलेगा यहां पर, यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखेंगे explain the law of equi marginal utility, ये सेम उसका आंसर यहां पर हम कवर करेंगे। Explain the law of diminishing marginal utility, ये चीज तो हम वहीं से उठा सकते हैं, लेकिन and how does it help the derivation of demand curve, ये चीज नहीं है। नई चीजों में आपके सामने डायमंड वाटर पैराडॉक्स, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो पहले आप इसको अच्छे से रिवीजन कीजिएगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। और ये क्वेश्चन तो जैसा आप देख पा रहे हैं कंज्यूमर सरप्लस, ये हंड्रेड परसेंट है पेपर में आपके आएगा, ठीक है जी। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे अब आपका टर्म क्लास वन तो इसी से इंट्रोडक्शन था, अब हम आगे करेंगे, ठीक है। ऊपर वाला टीयू का ग्राफ है, नीचे वाला आपका एमयू का है, ठीक है जी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए।